हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सारे? मैं VIKRAM और आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के वीडियोस में हम बात करेंगे जो PVFT के माध्यम से BVSC&AH यानी कि bachelor of veterinary science animal husbandry, जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हो। तो फ्रेंड्स, उसके सेकंड राउंड की काउंसलिंग की कट ऑफ के बारे में हम बात करेंगे, जो गाइस आपकी एक और दो मार्च को होने वाली है। उसका अलॉटमेंट लेटर आपको चार मार्च को मिलेगा। तो इसकी कट ऑफ क्या रहेगी गाइस कि जिसके ऊपर आप एडमिशन अपना या काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। तो आज के वीडियोस में हम वो डिस्कस करते हैं। तो समय न गवाते हुए सीधे हम कट ऑफ की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग है, जो ऑनलाइन काउंसलिंग आपकी, उसके लिए पंजीयन के लिए न्यूनतम अंक सीमा आपकी कितनी होना चाहिए। तो bachelor of veterinary science animal husbandry के लिए है फ्रेंड्स। तो आपके PVFT में कितने नंबर होना चाहिए जिससे कि आप सेकंड राउंड में राउंड में अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें अनारक्षित वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग अभ्यर्थी, जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, दिव्यांग या सैनिक अभ्यर्थी हैं, उनके गाइस थर्टी थ्री या उससे अधिक नंबर होने पर आप PVFT में काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। इसके बाद आरक्षित वर्ग की अगर अभ्यर्थी की फ्रेंड्स हम बात करें, जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, दिव्यांग और सैनिक अभ्यर्थी हैं, वो हैं एस टी, एस सी और ओ बी सी में। तो ये समस्त पात्र जो इस कैटेगरी में आते हैं, समस्त अभ्यर्थी अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं। और अनारक्षित वर्ग की महिला अभ्यर्थी जो जनरल फीमेल हैं गाइस, वो तैंतीस या उससे अधिक नंबर होने पर अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकेगी। अनारक्षित वर्ग की समस्त अभ्यर्थी की हम बात करें तो उनचास या उससे अधिक नंबर होने पर ये अपने काउंसलिंग करवा सकते हैं। और ई डब्ल्यू एस फीमेल की हम बात करें गाइस, तो ये तैंतीस या उससे अधिक नंबर होने पर ये अपना काउंसलिंग करवा सकते हैं। आर्थिक रूप से कमज़ोर अभ्यर्थी जो हैं ई डब्ल्यू एस के उनचास या उससे अधिक नंबर होने पर ये अपना काउंसलिंग करवा सकते हैं। हम बात करें गाइस ओ बी सी की समस्त महिला अभ्यर्थी के लिए, तो तैंतीस या उससे अधिक नंबर होने पर ये काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। और हम बात करें ओ बी सी ओपन की, तो गाइस ये उनचास या उससे अधिक नंबर होने पर ये काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं, उनचास या उससे अधिक होने पर। ओके, नेक्स्ट आगे हम बात करें कि जो ओ बी सी में जो कृषक अभ्यर्थी हैं गाइस, उनके भी अगर उनचास या उससे अधिक हो तो काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। इसके बाद एस सी फीमेल की अगर हम बात करें तो चालीस या उससे अधिक नंबर होने पर आप काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। एस सी ओपन में गाइस चालीस या उससे अधिक नंबर होने पर आप काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। और एस सी ओपन की हम बात करें गाइस चालीस या उससे अधिक ज़्यादा नंबर, ओके। और एस सी कृषक अभ्यर्थी की अगर हम बात करें तो चालीस या उससे अधिक नंबर। और S T female guys thirty nine या उससे अधिक होने पर आप काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। और एस टी समस्त कैंडिडेट्स की अगर हम बात करें तो गाइस थर्टी नाइन, ओके। और एस टी फीमेल में थर्टी नाइन या उससे अधिक, और एस टी कृषक जो अभ्यर्थी हैं वो थर्टी नाइन या उससे अधिक होने पर काउंसलिंग करवा सकते हैं। तो गाइस ये काउंसलिंग जो है कि आपको विस्तृत जानकारी जो पिछली रूल बुक है उसके अकॉर्डिंग ही होगी, और आप अपना एडमिशन करवा लें।
सॉरी उसके लिए अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें। तो प्रथम चरण में प्रवेशित छात्र छात्राओं का अपग्रेडेशन होने के पश्चात रिक्त सीटों का अवलोकन करें। तो गाइस, रिक्त सीटों की जानकारी भी आपको जल्द ही मिल जाएगी नेक्स्ट वीडियोस में। तो आज के वीडियोस में बस इतना ही और मिलते हैं नई वीडियोस के साथ, तब तक धन्यवाद। और यहाँ पर दिया है कि गाइस, अभ्यर्थी जिन्होंने प्रथम चरण में अपना पंजीयन करवाया है उन्हें द्वितीय चरण में पंजीयन कराने की आवश्यकता नहीं होगी। बहुत ही बड़ी अपडेट, बहुत ही अच्छी जो आपके लिए जानने के लिए बात है गाइस कि बहुत स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है कि अगर फर्स्ट राउंड में आप काउंसलिंग या पंजीयन करवा लेते हैं अपना, तो सेकंड में आपको पंजीयन करवाने की ज़रूरत नहीं होगी। यानी कि जो आपको ढाई सौ रुपये आपकी काउंसलिंग के लगते थे तो वह दोबारा नहीं लगेंगे, बस एक ही बार आपको पे करना होगा गाइस। तो सेकंड में बस आपकी चॉइस फिलिंग होगी। तो ये थे गाइस आपको जो सेकंड राउंड में जब आप PVFT एग्ज़ाम जो आपने BVSc qualify BVSC&AH के लिए दिया था, तो ये थी आज आपकी कट ऑफ। तो thanks for watching, मिलते हैं नई अपडेट के साथ, तब तक धन्यवाद। और आप चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि कोई भी नई वीडियोज़ हो तो उसे आप मिस न कर पाएँ।